आज मैं शिनचैन का एक और नया एपिसोड लेकर आ चुका हूँ तो एंजॉय करो।
And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and I'm kept it in the back though. Don't even wanna.
की शुरुआत होती है और शिनचैन अपने घर से निकलता है और उसकी गर्मियों की छुट्टियाँ होती है। तो फिर उसकी स्कूल बस आती है और कज़ामा कहता है कि आ जाओ, बैठ जाओ शिनचैन स्कूल बस में। तो शिनचैन आके कहता है, हेलो दोस्तों। फिर शिनचैन पूछता है कज़ामा से कि यार हमें, आज भी हमें स्कूल जाना है क्या? तो वो कहता है कज़ामा कि किंडरगार्टन नहीं है। तो फिर उसके बाद वो शिनचैन जो होता है वो कज़ामा के कान में फूंक मार देता है और मसाओ अपना सिर दीवार पर मारता है और फिर मसाओ हंसता है और बार बार मारता रहता है अपना सिर दीवार पर मतलब खिड़की खिड़की पर। और फिर नैनी कहती है कि अगर तुम ऐसे ही रोते रहे मसाओ तो मैं तुम्हें छोड़ूँगी नहीं। उसके बाद शिनचैन हैरान हो जाता है और वो बो की तरफ़ देखता है और बो एकदम सिंपल होता है। लेकिन जो हमारा किंडरगार्टन होता है उससे बस निकल जाती है। फिर शिनचैन और बो पूछते हैं प्रिंसिपल सर से कि सर बस रोक दीजिए, पीछे हमारा किंडरगार्टन निकल चुका है। और फिर सारे बच्चे हंसने लग जाते हैं जो भी होते हैं ये बस में। और फिर धीरे धीरे सब गायब हो जाते हैं और फिर प्रिंसिपल सर भी गायब हो जाते हैं और बस जो होती है वो अपने आप चलने लग जाती है और बस की स्पीड बहुत तेज हो जाती है और फिर एकदम मतलब क्या ही कहूँ, एकदम तेज हो जाती है और शिन, और जो ये, जो भी चीज़ आती है वो निकल जाती है बस के अंदर से। तो फिर उनकी जो बस होती है वो पास्ट में चली जाती है मतलब एक दिन या दो दिन, पता नहीं कितने दिन थे पहले, है ना? फिर वो को याद आता है कि ये तो वही दिन था जिसमें शिनचैन ने मेरी मदद की थी वो पत्थर निकालने में। फिर वो वो पत्थर निकालता है और फिर उस पर लिखा होता है कुछ जैपनीज में, मेरे को नहीं पता क्या लिखा था।
शायद एंड ऑफ़ the world लिखा था, जिसने मेरे को जापानीज समझ में आती है। फिर उनकी बस एकदम डरावने लुक में आ जाती है। और फिर वो वो कहता है कि हमें इसे तोड़ना होगा। मतलब ये जो पत्थर है। शिनचैन कहता है कि मैं अपनी पूरी जान लगा दूँगा इसे तोड़ने में। लेकिन वो पत्थर नहीं टूटता शिनचैन से और फिर वो बड़ा हैरान हो जाता है। उसके बाद वो कहता है शिनचैन को कि इसे पकड़ के रखना और फिर वो उसके शब्दों को मिटाने की कोशिश करता है और वो मिटा देता है, लेकिन उसमें फिर से वो शब्द आ जाते हैं। वो अपने सारे पत्थर निकालता है और उस पर मारने लगता है और लेकिन वो नहीं टूटता और शिनचैन भी मदद करता है वो की, लेकिन वो नहीं टूटता। फिर शिनचैन कहता है कि मैं एक और चीज़ कर सकता हूँ इसके साथ पत्थर को तोड़ने के लिए। फिर शिनचैन अपनी पूरी जान लगा देता है। हाँ मैंने ब्लर कर दिया। और फिर उनकी बस जो है वो हवा में उड़ने लग जाती है। उसके बाद वो कहता है कि अब सब ख़त्म हो गया, हम एंड ऑफ़ the world में आ गए हैं, अब हमें कोई नहीं बचा सकता। और फिर वो उनकी बस लगभग उस होल में पहुँच जाती है, लेकिन फिर उसके बाद अचानक से वो बस में ही पत्थर टूट जाता है। और उसके बाद वो लोग आ जाते हैं अपने गार्डन में, प्लेग्राउंड जो भी है है ना? उधर आके वो जो होता है वो उसको देखता है पत्थर को, वो दो टुकड़ों में होता है और देखता है वो उसे उठाकर सूरज की तरफ़ और फिर वो बस हो जाती है गायब और यहीं पर हमारा एपिसोड खत्म होता है।